Welcome back to channel dear student. स्वागत है आप सभी का the Super Mock Test के इस तीसरे वीडियो में। आज है संडे और आज आपको मॉक टेस्ट देना होगा। ये मॉक टेस्ट Airforce/Navy के लिए ही डिज़ाइन किया गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। आ, इसके कुछ नियम हैं जो कि नए स्टूडेंट होंगे उनके लिए हम बता दें। आपको इस वीडियो में 10 क्वेश्चन दिए जाएँगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इन दसों क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे। इनको सॉल्व करने के बाद एक पेज पर अपना नाम और उसके बाद अपना एड्रेस और उसके बाद मोबाइल नंबर आप चाहें तो दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं। मोबाइल नंबर, उसके बाद अपना स्कोर, ठीक है, स्कोर मतलब कि आपने कितना सही किया है। और स्कोर कैसे लिखना है, जैसे पहले का अगर मान लेते हैं कि बी सही है, दूसरे का सी सही है, तीसरे का डी सही है, ऐसे करके, ऐसे, ठीक है, पाँच इधर कर देंगे, पाँच इधर कर देंगे, तो थोड़ा चेक करने में आसानी होती है। इस प्रकार से आप यहाँ पर स्कोर लिखेंगे और इसका फ़ोटो एक लेंगे। इस फ़ोटो को हमारे आप यहाँ पर Instagram पर भेज देंगे, Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर देंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात। Instagram को से जुड़ने के लिए आपको द Sudheer Pandey Instagram पे सर्च करना होगा, लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। फिर उसके बाद हम आप क्या करेंगे कि आपका आंसर चेक करेंगे आज कल में, और उसके बाद परसों हम आपको फाइनल रिजल्ट देंगे। इस प्रकार से पिछली बार जो बच्चे थे आप देख सकते हैं, इसमें से दो बच्चे जो है कि ये दसों के दसों इनके क्वेश्चन सही थे और ये ए ग्रेड पाए हुए थे, ठीक ना। तो इस प्रकार से आपकी भी लिस्ट बनाई जाएगी। इससे फ़ायदा ये होता है कि आप पूरे भारत भर में सभी बच्चों से कम्पीट करते हैं, मतलब कि कोई बच्चा आप समझ सकते हैं कि अलग-अलग राज्यों से बच्चे जो हैं कि तैयारी कर रहे हैं, तो उनके सामने आपका एक कंपटीशन होता है, थोड़ा टफ हो जाता है कंपटीशन, तो इसका आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है, ठीक है। बातें समझ में आ गई होंगी। तो अब आइए क्वेश्चन देख लीजिए कि क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। पहला क्वेश्चन फाइंड the error से आपके सामने है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या कि फिर आप यहाँ पर वीडियो रोक करके और देख सकते हैं कि इसमें कहाँ पर एरर है, किस पार्ट में एरर है, ठीक है। हो गया, आगे बढ़ते हैं। अगला दूसरा क्वेश्चन आपके सामने फिल इन the blank से है, आप इसको देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और लिखते जाएँगे। पहला का आपने लिख दिया ए, दूसरे का आप लिखेंगे बी, मतलब जो भी सही होगा, तीसरे का सी, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे लिखते चलेंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला भी फिल इन the blank से क्वेश्चन है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो रुक करके जैसा आपको अच्छा लगे। सिमिलर वर्ड बताना है यानी कि साइनोनिम बताना है। मैं बताते चल रहा हूँ कि क्वेश्चन में क्या करना है। अगला क्वेश्चन जो है उसमें अपोजिट बताना है, अपोजिट का मतलब एंटोनिम बताना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें ईडियम फ्रेज बताना है, लिखा भी गया है, आप देख सकते हैं डायरेक्शन में। ईडियम फ्रेज ये है, डाउन एंड आउट का बताना है आपको। अगला है कि which is the best substitute, मतलब वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शंस भी चार दिए गए हैं, क्या इसमें से सही हो सकता है ये भी देख लीजिए। आगे अगर बढ़ते हैं तो फाइंड the error से क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चार ऑप्शन है, चारों में से कौन सही है ये आपको बताना है। नेक्स्ट है एक्टिव, पैसिव और एक्टिव वॉइस से, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और यहाँ पर ये जो सेंटेंस लिखा गया है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये आपको नोट करना है। और I think last question है दसवां नंबर का, the principal said be quiet girls. अब यहाँ पर इसको आपको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट में जो भी है बताना है, तो आप देख सकते हैं लिखा गया है, ठीक है। सबका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, सबको सॉल्व कर लिया। तो अब आप क्या करेंगे, उसका एक फ़ोटो लेंगे और हमें सीधे Instagram पर, यहाँ से देख रहे हैं ना, डायरेक्ट मैसेज कर देंगे Instagram पर, ठीक। और ये मैसेज हम आज कोशिश करिएगा कि आज शाम तक आप मैसेज कर दीजिएगा, ताकि हम कल आपका चेक कर सकें और उसके बाद परसों आपका हम लिस्ट जारी कर देंगे कि किस बच्चे का कितना सही हुआ है। विश्वास मानिए बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होता है। ये फ़ायदा होता है ना कि आप पूरा नेशनल लेवल पर, चूँकि जब आप Airforce का एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आप, आपका ही थोड़ा अलग से तो मेरिट बनता नहीं है, पूरे सभी बच्चों के साथ आपका मेरिट बनता है, ठीक है। तो ये टेस्ट भी सभी बच्चों के साथ हो रहा है और सबसे खास बात इस टेस्ट की, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है। आप कहीं पे मॉक टेस्ट ज्वाइन करते हैं या किसी ऐप को डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे वो लोग कुछ चार्ज करते हैं, आप कुछ पैसे देते हैं तब आपको वहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड मिलता है, फिर आप उस टेस्ट को दे पाते हैं। और ये जो लेवल है टेस्ट का, ये बहुत ही अच्छा लेवल है, मतलब कि इससे कठिन आपके एग्ज़ाम में नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक आपके लिए, और आपको जैसे जैसे हमने बताया वैसे चीज़ें करिएगा। मिलेंगे फिर इसके रिजल्ट के साथ, बाकी बीच में वीडियोज़ आती रहेंगी, ठीक है। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।